अच्छा जी बिसमिल्लार्माद रहीम आज हम बात कर रहे हैं एरर्स के उपर अकाउंटिंग के अंदर एरर्स को दो केटिगरी में डिवाइड किया है एक है एरर्स देट दो नॉट अफेक्ट ट्राइल बैलन्स और सेकेंड दिर आर एरर्स दो अफेक्ट ट्राइल बैलन्स तो पहले हम बात कर रहे हैं उन एरर्स पर जो ट्राइल बैलन्स पर एफेक्ट नहीं कर रहे हैं ट्राइल बैलन्स आपको पता है क्या होता है जी थोड़ा साब को रिमाइंड करा दू तो जब आप T accounts बनाते हैं, तो उन T accounts को balance करते हैं, तो वो जो balancing होती है, balance BD, balance CD, जितने भी balance brought down आते हैं, BD वाले, उनकी एक list बनती है और वो list कहलाती है trial balance, आपको पता है asset, expense और drawing का nature होता है debit, ऐसे ही liability, income और capital का nature होता है credit, तो जितनी भी debit items हैं, वो trial balance में debit side पे आ रही होती हैं, और जितनी भी credit items है, वो trial balance पे credit side पे, और end में वो trial balance क्या होता है, balance होता है, trial balance अगर आपका balance हो गया, सही है, तो इसका मतब जिसने error अभी तक पड़े नहीं है, वो यह समझता है कि trial balance अगर balance है, तो 100% accounts okay है, ऐसा नहीं है, ऐसा इसलिए नहीं है, कि there are six types of errors that do not affect trial balance, means कि trial balance जो है, वो balance हो गया, उसके बावजूद भी there are still some errors remaining in the accounts, और वो कौन से errors हैं, उनको हम discuss कर रहे हैं, और उन errors को हम discuss करने के लिए, एक निमोनिक हमने बनाया है, और वो निमोनिक है, इसका नाम है, निमोनिक का cop rock, देखेजिए मैं लिख रहा हूँ, c, o, p, cop, r, o, c, rock, cop rock, rock stand for c for commission, यह error का नाम है, commission, o for omission, फिर देन, p for principle, commission, omission, principle, उसके बाद r for reversal, then o stand for original entry, and lastly we have c for compensating error, थोड़ से recap करा लेता हूँ, उसके बाद questions करना असान होगा, commission error क्या होता है, कि आपने error किया, और error यह किया, आपने goods बेची Mr. A.R.D. को, और गलती से आपने Mr. A.K.D. के account को debit कर दी, अब Mr. A.R.D. हो या Mr. A.K.D. हैं, दोनों आपके customer हैं, दोनों आपके लिए क्या है, asset, सही है, तो हमें debit करना चाही था, A.R.D. को गलती से हमने A.K.D. को debit कर देंगे, और A.R.D. को क्रेडिट कर देंगे, और A.R.D. को क्या कर देंगे, debit कर देंगे, तो यह क्या किलाएग को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई भी हो, ऐसे ही rent की जगा electricity expense में डाल दिया, bank की जगा cash में डाल दिया, तो यह क्यलाता है, error of commission, दूसरा है error of omission, omission का मतलब आप entry बनाना ही बूल गए, सही, goods बेची Mr. A.R.D. को ना A.R.D. debit किया, ना sales credit किया, A.R.D. debit ना करने की वैसे debit side short हो गई, और sales credit ना करने की वैसे credit side भी short हो गई, तो जब दोनों side short हो गई, तो trial balance को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, debit side भी short हो गई, credit side भी short, accounts में जब भी कोई error हो जाता है, तो हम यह नहीं करते हैं कि page फार दें, या line मार दें, या cancel कर दें, या white o लगा दें, ऐसा नहीं account में जब भी error होता है, तो हम क्या करते हैं, जो error है उसको रहने देते हैं, और उसको correct करने के लिए हम एक अलग से औरिज, वो बना देते हैं, general entry बना देते हैं, debit और credit एक entry बना देते हैं, general general में, जिससे वो पुराना error का effect क्या हो जाता है, खतम, सही है, तो अब commission में हमने क क्याता है, wrong account को debit कर दिया था, for example, payment की थी, cash से हमने bank को credit कर दिया था, अब bank को debit कर देंगे, cash को credit कर देंगे, तो ये correction हो जाएगी, error of commission, omission का मतलब ARD को goods बेची थी, record करना भूल गए, कोई मसला नहीं, ARD debit कर दें, sales credit कर दें, error of principle, principle का क्या मतलब है जी, principle का मतलब हमने entry बन और हमने कोई expense incur किया है, उसको गलती से asset में डाल दिया, मतलब capital expenditure को revenue expenditure बना दिया, या revenue expenditure को capital expenditure बना दिया, तो ये क्या कहलाएगा? error of principle, example, गाड़ी खरीदी asset थी, गाड़ी को petrol account में डाल दिया, motor expense में डाल दिया, गाड़ी asset है, उसको आपने expense में डाल दिया, trial balance को क्यों चलना है, trial balance क्यों उतना बोला है, trial balance को स्टीय नहीं पर अचलना है, क्योंकि गाड़ी भी debit होती है, expense भी debit होता है, expense का नीचे भी debit होता है, asset का नीचे भी debit होता है, तो यह error of principle है, अब इसको correct कैसे करें, अगर गाड़ी खरीदी थी उसको expense में डाल दिया, तो expense को credit करते हैं, और मोटर वहीकल को क्या करते हैं? डेबिट करते हैं. तो ये कलाएगा मेरे भाई, error of principle. और कोई example, error of principle की, हमने bank से loan लिया था, लेकिन हमने उसको अपने बाप का पैसा समझ के capital में डाल दूए. ऐसा होता है, बहुत से politicians ऐसा करते हैं, कि loan लेके, अपने बाप का पैसा समझ के गर ले जाते हैं. अच्छा, हुआ ये, कि हमने तो loan लिया था, loan तो liability दी, लेकिन हमने liability की जगह उसको कहा डाल दिया? कैपिटल में, तो आप कैपिटल को debit कर दें और loan को credit कर दें, error of principle. अकाउंट को क्यों नहीं पता लगा, इसी नहीं पर अच्छा का, क्योंके loan और capital दोनों credit होते हैं. कमिशन में भी wrong account है, प्रिंसिपल में अकाउंट रॉंग है, अकाउंट की type भी wrong. प्रिंसिपल में की जो type है, वो कै औरror कमिशन में अकाउंट भीidée है, और account की अकाउंट गरत है, लेकिन type सही है, क्रिंसिपल में अकाउंट भी गरत है और type भी गरत है. तो कौन सा बड़ा गुना हुआ, commission य़ प्रिंसिपल, जो बड़ा जुर्म है, वो है ब्रिंसिपल. reversal, reversal का मतलब the account that should have been debited is credited और vice versa, जिस account को debit करना चाहिता उसको credit कर दिया या जिसको credit करना चाहिता उसको debit, for example Mr. ARD आपके data रहें उन से पैसे आए 500, हमें entry बनानी चाहिए थी bank debit ARD credit 500, हमने गलती किया कि bank को credit कर दिया और ARD जो customer उसको debit कर दिया, अब आपने wrong entry बना दी और reversal कर दिया, जो debit होना चाहिता उसको credit कर दिया, अब reversal ऐसा वाइद error है जिसकी correction में हम जो entry बनाएंगे वो double amount से करेंगे, reversal को जब भी correct करेंगे तो double amount से करेंगे, double amount की हूँ भाई, अगर 500 से मैं right entry बनाऊं तो पहले की wrong entry, यह वाली right entry क्या हो जाएगी, cancel out, और जो ARD से 500 डॉलर आएं वो तो record ही नहीं होगे, तो या तो मैं सही entry दो दफ़ा बनाऊं, सही है ना, लेकिन इस से बेतर है कि एक ही दबाद सही entry बनाते हैं, double amounts, जब मैं thousand से ARD को debit करूँगा, तो जो पहले ARD को गलती से, जब मैं thousand से bank को debit करूँगा, तो जो bank को पहले गलती से, मैंने क्या कर दिया था, credit वो खतम हो जाएगा, और जब दोबारा debit हो रहा है 500 से, तो automatically जो पैसे आए, वो भी record होगे, तो reversal में सिर्फ double amount होता है, और किसी में double amount नहीं होता, original entry का मतलब account भी सही है, type भी सही है, debit credit भी सही है, तो गलत क्या है भाई, amount गलात है, amount गलात है मतलब 500 के बदाए 5000 से entry बना दी, या 50 से बना दी, या और भी कोई mistake कर दी, नमबर्स आगे पीछे कर दी है, तो यह क्या कहलाएगा, error of original entry, 500 की sale की थी, हमने 5000 की record कर दी, अगर जाधा record कर दी है, तो जितनी जाधा record कर दी है, उतने से कम कर दी, sales को कम करने के लिए debit कर दे है, और customer को कम करने के लिए credit, और अगर कम record की है, तो जितना कम record की हो, तो ना और record कर लिए कस्टमर को और बढ़ा दे है, debit और sales को बढ़ा दे है, credit, सही है, लेकिन याद रखे, error of original entry से वो स्वक किलाएगा, जब debit और credit दोनों जगाओं पे mistake की है, कब आएगा भी error of original entry जब दोनों जगाओं पे mistake की है, अगर mistake सिर्फ एक ही जगा पे होगी, तो फिर error of original entry नहीं आएगा, अगर mistake जो है, वो ARD के account सही है, sales के account में mistake है, तो फिर error of original entry नहीं किलाएगा, वो फिर error affecting में आजाएगा, उस पे आगे बात करेंगा, compensating error, when two errors cancel out each other, क्या मतलब जी, मतलब यह है, दो अलग अलग जगाओं पे, आपने दो अलग अलग mistakes की हैं, लेकिन दोनों mistakes ने एक दूसरे का affect क्या कर दिया, cancer out, example यह, एक जगा गलती से sales को overstate कर दिया, दूसरी जगा गलती से purchase को overstate कर दिया, सही है, एक जगा गलती से credit side बढ़ गई, sales बढ़ने से credit side बढ़ गई, और एक जगा गलती से purchase बढ़ गई, तो debit side बढ़ गई, trial balance को पता नहीं चला, trial balance बैलनस तो होगी है, लेकिन still accounts में error है, तो अब purchase को अगर हमने बढ़ा दिया, तो purchase को credit कर दे, sales को अगर बढ़ा दिया था, तो sales को debit करके खतम कर दे, तो यह general entry बन जाएगी, compensated, compensating क्या होता है, दो अलग-अलग मौकों पे, दो अलग-अलग mistakes होई, लेकिन दोनों ने एक जुस्से का effect क्या कर दिया, cancel out के, एक जगा गलती से income कम कर दी, एक जगा गलती से expense कम कर दिया, तो क्या हो गया, compensate हो गया, देखते हैं बई, questions पढ़ते हैं, which is a compensating error, when two errors cancel out each other, क्या रहा है, check received from J. Wilk, debited to the account of Wilson, Wilk को Wilson में डाल दिया, तो यह commission का error होगा, जब wrong account में डाला है, commission में, आगे कहता है, drawing debited to the cash account, and credited to drawing account, यह क्या होगा, यह reversal होगा, reversal क्यों, drawing जो है, वो debit होती है, और cash credit होता है, इन्होंने cash को debit कर दिया, और drawing को credit कर दिया, तो यह complete reversal, second, third में क्या कहता है, purchase of motor vehicle on credit, debited to expense account, motor vehicle asset था, asset को expense बना दिया, यह कौन सा error है, principle का, जब account भी गलत है, account के type भी गलत, sales and purchase, both undercast by same amount, अभी मैंने यही इसी तरह की example दी दी, इसका मतलब दोनों को, अलग अलग जगाओं पे undercast कर दिया, undercast का मतलब, जितना record होना चाहिए था, उतना कम कर दिया, और overcast का मतलब, जितना होना चाहिए था, उससे,